तो दोस्तों, सबसे पहला तरीका है LIC की पे डायरेक्ट ऐप। ये पे डायरेक्ट ऐप आपको प्ले स्टोर से अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेनी है। प्ले स्टोर पे जाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे पे डायरेक्ट। मेरे फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉल है, ये सामने आ गई। मैं ओपन करूँगा, आप इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। ये ऐप ओपन होते ही ये सबसे पहले हमें ऑप्शन बताएगा प्रोसीड। प्रोसीड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे हमने जमा क्या करना है, renewal premium, advance premium, loan repayment, loan interest payment. हमें करना है जमा रिन्यूअल प्रीमियम रिवाइवल। डन। यहाँ से प्रोसीड करेंगे। ये हमसे यहाँ पूछेगा पॉलिसी नंबर। सबसे पहले हम डाल लेंगे पॉलिसी नंबर। उसके बाद यहाँ पे हमने डालना है इंस्टॉलमेंट प्रीमियम विदाउट टैक्स। कई बार हम यहाँ पे विद टैक्स प्रीमियम डाल देते हैं और ये उसको प्रोसीड नहीं कर पाता। उसमें जीएसटी इंक्लूडेड होता है, उसमें से जीएसटी माइनस करके हमें बेसिक प्रिंसिप जो प्रिंसिपल जो प्रीमियम है वो हमारी रिसिप्ट पे लिखा होता है, हमें वही डालना है। उसके बाद डालेंगे date of birth policy holder की, ईमेल आईडी जिसमें आप रिसिप्ट चाहते हैं। इसमें रिसिप्ट जो है ईमेल आईडी में हमें आ जाती है, और मोबाइल नंबर मैसेज के लिए। ये ज़रूरी नहीं है कि यो रजिस्टर मोबाइल नंबर या रजिस्टर ईमेल आईडी है कस्टमर की वही डालें। ये वो आईडी और नंबर है जिसमें आप रिसिप्ट चाहते हैं। सबमिट करेंगे। एग्री के लिए पूछेगा, एग्री पे क्लिक करके सबमिट क्लिक करें। उसके बाद ये ऑप्शन आ गया हमारे पास। इस ऑप्शन में ये पूछ रहा है कि अगर हम कोई और पॉलिसी का प्रीमियम जमा करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम पॉलिसी नंबर लिखेंगे, उसका प्रीमियम और ऐड टू लिस्ट करके उसको ऐड कर लेंगे। यहाँ हमारे पास हम कोई भी प्रीमियम ऐड नहीं करना चाहेंगे। करना क्या है, एंड में हमें जाना है, राइट हैंड साइड पे प्रोसीड लिखा है, प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, ये आगे चल पड़ेगा। यहाँ पे ये ऑटोमेटिक सारा प्रीमियम उठा लेता है, कितना प्रीमियम है, जीएसटी कितना है, कितनी इंस्टॉलमेंट्स है, सारा डाटा यहाँ पे शो कर देगा। प्रोसीड पे क्लिक किया, again check and pay. Check and pay के बाद हमारे पास ऑप्शन आ जाता है बिल डेस्क का। बिल डेस्क में ये internet banking, debit cards, e wallet, credit card या भीम यूपीआई वगैरह के ऑप्शन है। हम सबसे बेस्ट हमारे साथ ये एटीएम, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का ये इंटरनेट बैंकिंग वाला सबसे सही ऑप्शन रहता है। मैं इसी को यूज़ करता हूँ। मैं इस पर क्लिक करके बताता हूँ आपको। चेक एंड पे पे क्लिक किया, इसमें हमारा अमाउंट बता दिया। कोई भी ऑप्शन हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, credit card, debit card, debit card with ATM pin, internet banking, जो भी हम करना चाहें। मैं यहाँ से डेबिट कार्ड क्लिक कर लिया। यहाँ पे डाला जाता है credit card number, debit card number, जो भी आप ऑप्शन यूज़ कर रहे हैं, एक्सपायरी डेट कार्ड की जो भी रहेगी, ये मैं आपको डाल के नहीं दिखाऊंगा। इस डालने के बाद, इसमें सारा डाटा डालने के बाद आपको मेक पेमेंट पे प्रोसीड करना है। तो दोस्तों इसमें हमने डाटा डाल लिया, मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे, ये बिल डेस्क ओटीपी आएगा हमारे फ़ोन पे। ओटीपी डालते ही मेक पेमेंट पे क्लिक करते हमारी पेमेंट प्रोसीड हो जाएगी और आपकी रिसिप्ट आपकी मेल में आ जाएगी। और यहाँ से भी आपके पास डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा, आप डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ दूसरा बड़ा ऑप्शन है हमारे पास पेटीएम। सबसे पहले हम पेटीएम पे जाएंगे। पेटीएम पे क्लिक करते हैं हमारे पास ये ऑप्शंस आ गए। देखिए, recharge, pay and bills, banks, financial services. Financial services पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे फिर से तीसरे नंबर के ऑप्शन इंश्योरेंस पे क्लिक किया जाएगा। क्लिक करते हैं हमारे पास ये ऑप्शन खुल गए, buy new insurance policy, retail, group protection products, pay existing insurance premium. हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से हमें पूछ रहा है select your insurance. Insurer means जिस कंपनी का प्रीमियम हम पे करने के लिए जा रहे हैं, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे ढेर सारी कंपनीज के ऑप्शन खुल गए जिनके प्रीमियम हम पेटीएम से भर सकते हैं। हम अपनी कंपनी सिलेक्ट करेंगे, ये आ गया LIC of India. Policy number डालेंगे, गेट प्रीमियम पे क्लिक किया गया। यहाँ से हमारे पास policy number, customer name, due from, instalment और अमाउंट सब कुछ हमारे पास यहाँ पे डाटा आ गया। प्रोसीड टू पे किया जाएगा। ये कूपन्स वगैरह आ गए। अगर आपका कोई एलिजिबल है, आप कुछ अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो सीधे प्रोसीड टू पे पे क्लिक करें। देखिए हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन आ गया स्टेट बैंक का यूपीआई, मैं ये यूज़ करता हूँ। डेबिट कार्ड ये मेरा सेव है पहले से यहाँ पे। अगर आपका सेव नहीं है आप यहाँ पे डेबिट कार्ड पे क्लिक करके अपना कार्ड ऐड कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड ऐड कर सकते हैं, नेट बैंकिंग, यूपीआई, जैसे भी आप पे करना चाहें उसी ऑप्शन पे आप क्लिक कर सकते हैं। मेरा डेबिट कार्ड सेव है, सेव में मैं अपना सीवीवी नंबर डालूंगा।
पे पे क्लिक किया, ये ऐसा पेमेंट गेटवे हमारे पास आ गया। ओटीपी आएगा मेरे नंबर पे। यहाँ पे अब मैं ओटीपी डाल के आपको नहीं दिखाऊंगा, यहाँ पे आपने क्लिक करना है, ओटीपी एंटर करना है जो एसएमएस में, और मेक पेमेंट पे क्लिक कर दे। मेक पेमेंट पे क्लिक करते ही ये आपका प्रीमियम पे हो जाएगा। देखिए इसमें जो रिसिप्ट है वो आपकी मेल में नहीं आती है, आपको यहीं से पेमेंट के बाद वो डाउनलोड करनी पड़ती है, या स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं जैसा भी आप चाहें। तो ये थे दो मेन तरीके LIC का प्रीमियम ऑनलाइन जमा करने के। दोस्तों दोस्तों इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा Telegram Channel ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।